अस्सलाम वालेकुम। As you all know, I am a Doctor Sidra, student of MBBS, and आज मैं आप लोगों को CHOLINERGIC ANTAGONISTS पढ़ाने लगी हूँ। जो CHOLINERGIC ANTAGONISTS है उसे हम सिंपली पैरासिम्पैथोलाइटिक भी ड्रग कहते हैं, सही है, क्योंकि जो पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम है जो मैंने आप लोगों को पहले बताया है, ये उसे ये ड्रग जो है उसके एक्शन को इनहिबिट करती हैं, सही है। तो इस जगह कुछ ओवरव्यू है लिपिन से, वो मैं आप लोगों को दिखा दूँ, फिर आगे चलती हूँ। अब यहाँ जो ये ओवरव्यू है ना लिपिन का, एक मिनट, वन मिनट, ये जो ओवरव्यू है ना लिपिन का, इसमें एक चीज़ है जो हमें जाननी बहुत ज़रूरी है। इसमें लिखा हुआ है कि जो हमने लिखा है ना इस जगह CHOLINERGIC ANTAGONISTS, ये जो लफ्ज़ जो है चैप्टर का, ये एज अ Misnomer यूज़ किया गया है, मतलब ये यूज़ करना सही नहीं है, क्योंकि CHOLINERGIC ANTAGONISTS का क्या मतलब है, कोलिनर्जिक का क्या मतलब है, पहले ये बताएं। मीन्स ऐसे न्यूरॉन जो एसिटाइल कोलिन रिलीज़ करें और जो एसिटाइल कोलिन को मतलब इनहिबिट करें, उसे हम कह देते हैं एंटागोनिस्ट। तो अब मैंने क्या कहा आप लोगों को, ये Misnomer है। अब Misnomer क्यों है, इस रीज़न को देखने के लिए हम पेज की दूसरी साइड पे जाएंगे, सही है। अब हम चले गए इधर, समझो हम जो है ना ब्रेन में आ गए हैं, या मतलब पूरी बॉडी वाले सिस्टम में ही आ गए हैं। एक मिनट, अब देखें ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम है ना, इसमें sympathetic innervation of adrenal medulla, sympathetic system, parasympathetic system और सोमैटिक सिस्टम, मतलब चार सिस्टम जो होते हैं हमारी बॉडी में, मैंने वो दिखा दिए। अब देखें प्री गैंग्लियोनिक जिसका भी होगा ना वो एसिटाइल कोलिन ही रिलीज़ करता है। देखें अब बात सुनिए, ये जो एसिटाइल कोलिन है ये किन रिसेप्टर पे लगेगा, निकोटेनिक रिसेप्टर पे। प्री गैंग्लियोनिक में जो, अ, न्यूरॉन रिलीज़ होता है वो एसिटाइल कोलिन होता है, और वो जो रिसेप्टर पे जिस पे लगता है, प्री गैंग्लियोनिक न्यूरॉन जिस रिसेप्टर पे एक्ट करते हैं, वो अगर सिंपैथेटिक में हो फिर भी मतलब वो निकोटीन है, अगर पैरासिम्पैथेटिक में हो फिर भी वो निकोटीन ही है, सही है। अब उसके बाद एड्रेनल मेड्यूला से जो है ना हमारा निकलेगा एपिनेफ्रिन। एपिनेफ्रिन जब निकलेगा तो ये एड्रेनर्जिक रिसेप्टर पे काम करेगा, तो ये हो जाएगा सिंपैथेटिक सिस्टम। इस जगह सेम सिंपैथेटिक जो है इसमें नॉर एपिनेफ्रिन भी आता है। जो नॉर एपिनेफ्रिन जो है वो निकोटेनिक रिसेप्टर से जब निकलेगा तो उसे हम कहेंगे एड्रेनर्जिक रिसेप्टर, मतलब जिस पे एक्ट करेगा अब यहाँ देखें, यहाँ है बात आप लोगों की फोकस की। Parasympathetic system pre ganglionic acetylcholine receptor पे लगा, निकोटेनिक रिसेप्टर पे, सही है। उसके बाद ये हमारा है पोस्ट गैंग्लियोनिक। जो पोस्ट गैंग्लियोनिक सिस्टम है उसमें जो एसिटाइल कोलिन है ना वो मस्करेनिक रिसेप्टर पे एक्ट कर रहे हैं। अब यहाँ सब क्या थे, इपिनेफ्रिन नॉर इपिनेफ्रिन थे ना, इस जगह एसिटाइल कोलिन, और ये किस रिसेप्टर पे एक्ट कर रहा है, मस्करेनिक रिसेप्टर में। तो पैरासिम्पैथेटिक को अगर हमने इनहिबिट करना है तो हम सिर्फ इस एसिटाइल जो मस्करेनिक रिसेप्टर है इसका एंटागोनिस्ट का है ना, CHOLINERGIC ANTAGONISTS कहेंगे तो वो एसिटाइल कोलिन को यहाँ भी इनहिबिट करेगा, यहाँ भी, यहाँ भी। तो ये जो सारे सिस्टम में अगर इनहिबिशन हो गई तो ये जो है पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम की इनहिबिशन नहीं है, ये तो ओवरऑल इनहिबिशन हो गई ना। तो हमने क्या करना है, पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम को इनहिबिट करना है। तो उसके लिए जो प्रॉपर वर्ड है वो है मस्करेनिक एंटागोनिस्ट, जबकि ये नहीं है कि CHOLINERGIC ANTAGONISTS। तो ये वजह थी कि जो CHOLINERGIC ANTAGONISTS है उसे हमने Misnomer यूज़ किया, जबकि सही जो टर्म है वह है मस्करेनिक एंटागोनिस्ट। अच्छा, इसी फिगर में एक और चीज़ और फोकस की है, वो ये है कि जो सोमैटिक सिस्टम है ना, जो स्केलेटल मसल को सप्लाई करता है, एक तो इसमें गैंग्लिया नहीं है, सही है, ये डायरेक्ट मतलब इनर्वेट करता है। गैंग्लिया कहते हैं जो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में, अ, मतलब फंक्शन करे, मतलब ट्रांसमिट करे, ऐसे समझे। तो इसमें कोई गैंग्लिया नहीं है। और ये एसिटाइल कोलिन जो है निकोटेनिक रिसेप्टर पे लगेगा और स्केलेटल मसल पे, मतलब जो स्केलेटल मसल पे जो रिसेप्टर हैं वो सिर्फ निकोटेनिक हैं, और उसके बाद जो पैरासिम्पैथेटिक में है वो मस्करेनिक हैं। उसके बाद इस जगह एक और बात फोकस की है कि जो पोस्ट गैंग्लियोनिक न्यूरॉन है, अब देखें प्री गैंग्लियोनिक मीन्स जो गैंग्लियन से पहले मतलब ब्रेन में है, सही है, सिंपैथेटिक सिस्टम के हों या पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम के हों, सिंपैथेटिक होगा तो थोड़े को लंबर फ्लो होगा, और अगर पैरासिम्पैथेटिक होगा तो क्रेनियो सैक्रल फ्लो होगा, सही है। अब बात सुने, जो ये गैंग्लियोनिक ट्रांसमीटर हो गए, सही है। अब मैंने क्या कहा, जो सिंपैथेटिक है ना, प्री गैंग्लियोनिक, फिर गैंग्लियोनिक को वो कहेगा भाई तुमने अभी आगे ट्रांसफ़र करना है, मेरा काम क्या था कि मुझे तुम तक मैसेज पहुंचाना था, जो मैंने अपना काम कर लिया, अब तुम्हारा काम है, तुमने अपनी ड्यूटी परफॉर्म करनी है। तो गैंग्लियन किसे देगा, पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर को देगा, जिसमें हमारे पास ये है ना, देखें जो निकोटेनिक रिसेप्टर पे लग रहा है तो मतलब एसिटाइल कोलिन तो नॉर इपिनेफ्रिन रिलीज हो रहा है, और ये नॉर इपिनेफ्रिन किस पर एक्ट कर रहा है, एड्रेनर्जिक रिसेप्टर पे, ऐसे ही ना, इधर एसिटाइल कोलिन नहीं कर रहा है तो ये मस्करेनिक रिसेप्टर पे। लेकिन एक बात है यहाँ फोकस की, वो क्या है कि जो एडर्नल मेड्यूला है ना, sympathetic innervation of adrenal medulla, इस जगह कोई भी पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर है ही नहीं। तो इस जगह अब क्या होगा कि प्री गैंग्लियोनिक न्यूरॉन ये एक्ट कर गया, इसने सिक्रेट क्या किया, एसिटाइलकोलिन, जो गैंग्लियोनिक ट्रांसमीटर है उन पे निकोटेनिक रिसेप्टर है, उन्होंने उस पर एक्ट किया, तो ये कहाँ गया, एडर्नल मेड्यूला पे ना निकोटेनिक रिसेप्टर लगे हुए हैं, सिंपल ये समझे, मतलब जो एसिटाइलकोलिन प्री गैंग्लियोनिक रिलीज होगा वो एडर्नल मेड्यूला पे इसके निकोटेनिक रिसेप्टर है, ये उस जगह आ जाएगा। फिर एडर्नल मेड्यूला से एपिनेफ्रिन रिलीज होगा ब्लड में, तो वो जो है ना रिलीज होगा तो वो किन रिसेप्टर पे लगेगा, एड्रेनर्जिक रिसेप्टर पे। तो ऐसे कुछ कहानी है, तो ये आप लोगों को आनी चाहिए।